नमस्कार दोस्तों आज मैं फिर अपने नए वीडियो के साथ उबस्तित हुआ हूँ आज आप देख पा रहे होंगे हमारे साथ तीन बच्चे हैं जो कि अपना लाइव असेस्मेंट टेस्ट देने के लिए तयार हैं और हम अपना शुरू करने जा रहे हैं लाइव असेस्मेंट टेस्ट जो कि असोलियर एजूकेशन के उसी मास द्वारा लिया जा रहा है तो राइट हैंड पर आप देख पा रहे होंगे एक हमारे बस नया बच्चा है जिसका नाम मोहिनी है और वो अपना फर्स टर्म का लाइव असेस्मेंट टेस्ट देने जा रहे हैं और हमारे दो पुराने बच्चे हैं एक यक्षित है और दूसरा विराज जो कि अपना थर्ड टर्म का लाइव असेस्मेंट टेस्ट देने जा रहे हैं तो हमेशा की तरह दर्श को आप देख पा रहे होंगे कि सभी बच्चे त्यार हैं और वो अपना लिस्निंग वाला जो सेक्शन ए का हमारा टेस्ट होता है वो सबसे पहले करेंगे उसके बाद सेक्शन बी और उसके बाद सेक्शन सी करेंगे तो सभी बच्चे तैयार हैं तो सबसे पहले हम मोहीनी को ओरल्स बोलेंगे मोहीनी के ओरल्स बोलने के बाद फिर हम विराज और यक्शित के लिए बोलेंगे ठीक है मोहीनी तो मोहीनी आपसे शुरू करते हैं हम पहले रेड़ी? 5-2-3-6 that is next 8-4 3-7 that is next 5-6-2-4 that is next 6-7-5-9 that is next 4-9-6 5-6-5 that is next 2-3-8-7-3 that is next 9-5-8-3-2 that is next 8-1-7-5-8 that is next 9-2-5-3-6 that is next 6-9-8-4-7 that is 10-7- Amo तो आप का first 5 होगा mentally and last 5 होगा with the backers ठीक है ना? चलो, ready? first 5 mentally right? ready? 64 64-8 29 that is next 35 minus 2 69 that is next 75 minus 9 minus 18 that is next 26 minus 7 38 that is next next 97 minus 4 44 that is next with the backers 25 minus 16 34 58 49 that is next next 85 85 39 minus 28 57 14 that is next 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 93 64 minus 73 69 minus 56 that is next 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 17 help help लेते हैं दर्शों को ये देख पा रहे होंगे मेरे पस टाइमर है और आप लोगों का जैसे सेक्शन बी कम्प्लीट होगा आप मुझे टाइम के लिए बोलेंगे मैं आपको टाइम बताऊंगा रेडी स्टार्ट तो दर्शों को आप देख पा रहे होंगे कि हमेशा की तरह हमारे तीनों बच्चे अपने गड़ित के सवालों का जवाब देने के मैं पूरी तरह एक डिवोटी के तरह अपने आंसर को लिख रहे हैं उनको मैथमेटिक्स में मज़ा आता है क्यों? क्योंकि वो अबैकस सीख रहे हैं कुछ बच्चे अपर टम में हैं, कुछ लोवर टम में हैं अबैकस एजुकेशन का यही मज़ा है कि बच्चों का जो इंट्रेस्ट होता है बच्चों का जो कॉंसेंट्रेशन लेवल होता है वो तो साथ के साथ इंप्रूफ होई रहा है बट जिस भी सबजेक्ट में किसी का भी इंट्रेस्ट हो वो हमेशा ही अच्छी प्रफॉर्मेंस अच्छे नमबर अच्छे मार्क्स लाने के लिए त्यार रहता है हमेशा की तरह हम लाइव असेस्मेंट टेस्ट ले रहे हैं अबैकस एजूकेशन और गडित के सवालों का जवाब देने में बिलकुल ही तेज तरार तरीके से और ये स्पीड हो पाई है सिर्फ अबैकस की वज़े से आप देख पा रहोंगे मोहिनी पूरी तरह व्यस्त अपने सवालों का जवाब देने में उसके साथ में ही विराज पूरी तरह व्यस्त फुल कॉंसेंट्रेशन के साथ और यक्षिफ पी 2.24 तो मोहिनी ने कर दिखाया 20 सवालों का जवाब सवा 2 मिनट में यानि 2.24 मिनट में आप बिटा पेस टर्न करके रखोगे टर्न करके रख दो दर्शों को आप देख पा रहे होंगे मोहिनी ने तो सवा 2 मिनट में कर दिया क्योंकि उसका फर्स टर्म का लाइव असेस्मेंट टेस्ट हो रहा है विराज और यक्षित का थर्ड टर्म का है उनके 30 संस होते हैं इसलिए थोड़ा सा समय जादा लगदा है और यह सब संबभ हो पाया है यह आप देख रहोंगे अब आकस यलो कलर का यलो बीट्स के साथ लगा हुआ है इसी से बच्चों का कॉंसेंट्रेशन लेवल सेल्फ कॉंट्फिडेंस और स्पीड एंड एकुरेसी के साथ वो अपने मैट्स के आंसर कर पाते हैं कैलकुलेटर से फास्ट कर पाते हैं फास्टर दैन कैलकुलेटर यह सभी बच्चे बहुत ही तेज गड़ित के सवालों का जवाब देने में सक्षम है और बहुत ही ज़्यादा उत्साहित भी रहते हैं कि मेरा सबसे पहले हो जाए तो आप देख पा रहे होंगे दर्शुकों कि एसोलियर एजुकेशन द्वारा अबैकस एजुकेशन का लाइव असस्मेंट टेस्ट हम ले रहे हैं जिसमें मोहिनी, विराज और यक्षित अपने लाइव असस्मेंट टेस्ट दे रहे हैं और डे बाई डे इन बच्चों की परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छी होती जाती है जैसे जैसे इनका लेवल और बढ़ता जाएगा आप देखेंगे आने वाले जो हमारे वीडियोज होंगे वो और भी उत्साहित होंगे उत्साह से भरा हुआ बच्चा जब अपने टेस्ट को देता है उसके चेहरे पे जो आपको सेल्फ रिलाइंस दिखाई देता है टर्न 5.20 यक्षित ने कर दिखाया सवा 5 मिनट में अपने 30 सवालों का जवाब टर्न कर दो बिटा टर्न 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 पेज बच्च वेरी गुड अब विराज का जैसे ही कंप्लीट होगा फिर हम सेक्शन सी की तरफ जाएंगे बहुत ही तेज तर्रार हो गए हैं बच्चे हमारे सिरफ पांच मिनट में 30 सवालों का जवाब सिर्फ दो मिनटों में या सवा दो मिनटों में 20 सवालों का जवाब एक बार सभी दर्शवों से मैं निवेदन करूँगा कि वो भी अपने बच्चे का एसोलियर एजुकेशन के उसी मास में अड्मिशन कराएं 6.33 तो विराज ने भी कर दिखाया अपना 30 सवालों का जवाब अभी जब मैं टर्न करने को बोलूँगा तभी टर्न करेंगे अब मैं दुबारा से इसको रिसेट कर देता हूँ ये दर्शवों को देख पा रहे हूँगे रिसेट हो गया तो अभी हम अपने सेक्शन सी की तरफ बढ़ेंगे जो कि तीनों लोगों ने मेंटली करना है अपने अपने बैकस को साइड में रखेंगे हटा देंगे बिल्कुल बहाँ से ठीक है बिल्कुल दूर कर दो अप भी हटाओ बिल्कुल वेरी गुड तो अब हम शुरू करते हैं अपना थर्द टम का सारी सेक्शन सी लेट स्टार्ट आप देख पा रहा होंगे दर्शे को कुछी सकेंडों में पीज सवालों के जवाब बच्चे कर दिखाएंगे कुछ बच्चे मिंटों में कर देते हैं कुछ सकेंडों में कर देते हैं तो आप देख पा रहे होंगे कितने उत्साइथ हैं हमारे तीनों बच्चे बहुत ही तेजी से पूरी तरे सक्षम कडित के सवालों का जवाब देने में बहुत शांदार तरीके से अपने लाइव असेस्मेंट टेस्ट दे रहे हैं वो एक मिनट चार सेकंड एक मिनट साथ सेकंड तो दर्शकों आपने देखा यक्षित और विराज ने कर दिखाया वन मिनट नाइनटीन सेकंड तो सिर्फ तीनों बच्चों ने हमारे कर दिखाया अपने बीश सवालों का जवाब सिर्फ दो मिनट से कम समय में तो दर्शक को आप देख पा रहे होंगे कि हमारे बच्चे कितने उत्साइट होते हैं कितने confidence होते हैं कितना उनका self-reliance डवलप हो चुका है तो यही आप इसको चमतकार कह सकते हैं जो आपने कहना है कह सकते है कि abacus education में बच्चे बहुत ही ज़्यादा confident हो जाते हैं और कम से कम समय में अपने ज़्यादा से ज़्यादा सवालों का जवाब दे पाते हैं गड़ित का जैसे कि मैंने हर बाहर आपको कहा है कि गड़ित के सवालों का जवाब पलग जपकते ही या फिर पलग जपकते ही गड़ित के सवालों का जवाब यानि कि faster than calculator हमारे सबी बच्चे हो जाते हैं तो अब हम अपने बच्चों से बात करेंगे सबसे पहले जो हमारी नई छात्रा है मोहिनी मोहिनी से बात कर लेते हैं मोहिनी आप ने तो अभी कुछी दो-तीन महिने अड्मिशन लिया था तीन महिने हो गया आपको आपका लाइव असेस्मेंट टेस्ट फर्स्ट हो रहा है ये और कैसा लग रहा है आपको अबैकस एजुकेशन जॉइन करके सर्थ बहुत अच्छा लग रहा है क्या फीलिंग आ रही है आप बताओ हमारे जो दर्शक हैं वो देख रहे हैं आपको सर्थ इससे कैलकुलेटर से बहुत चल्दी और मेंडली कर पाते हैं कैलकुलेटर से बहुत चल्दी तो दर्शक आप देख पा रहे होंगे कि मोहिनी ने अपना जो आंसर दिया है वो ये कि हम जैसे आप से बात करते हैं कि फास्टर दैन कैलकुलेटर यानि कैलकुलेटर से भी तेज तो मोहिनी ने बताया आपको कि कैलकुलेटर से तेज अपने गडित के सवालों का जो आप तो ये अभी फर्स्ट टेस्ट हुआ है बच्चे का और बच्चे का आप confidence देख पा रहे होंगे अब हम बढ़ते हैं अपने थर्ट टम के बच्चे की तरफ जिसका नाम विराज है विराज बिटा आपका तो थर्ट टम हो गया आज तेस्ट तो अब आपका experience बताओ आज आपने थर्ट टम कर लिया अब आपको कैसा फील हो रहा है सर में को वहाँ अच्छा फील हो रहा है सर साथ में मतलब जब एक लेवल बढ़ता है से लोग अपने में करता हो रहा है सर पहले तर्ब में मेरी स्पीड जाधा बढ़ गई सर भी लेमेन रो 2 में अर जाधा और 3 में उअर जाधा मेराա मेरा कैकुलेस्ट च इस साइट अ Sans Kyos होता है तो मैरे थिसाओन कर दो तो आप देख पा रहे हैं में दर्शकों की विराज ने बताया कि वो अपने क्लास में यानि स्कूल की क्लास में भी क्लास बहुत फास्ट कर लेता है तो कई बार वो अपनी टीचर की भी हल्प करता है और वो अपनी मदर की हल्प करता है जैसे शॉपिंग के बिल्स होते हैं उसमें भी हल्प करता है पूरा गोलू-मलूस आए तो यक्षित अब आप बताओ अब आज आपका थर्ड टर्म का लाइव असेस्मेंट टेस्ट हो चुगा कैसा लग रहा है आपको तो अब आप दर्शकों को बताओ हमारे की आपको अबैकर से एजूकेशन से क्या-क्या बेनिफिट्स हुए आपके क्लास में और भी बच्चे हैं जो आपसे तेज आंसर करते हैं क्या आप ही सबसे तेज करते हो तो मैथमेटिक्स में आप सबसे आगे हो आपके माठ्स भी बहुत अच्छे आते होंगे अच्छा चलो बहुत अच्छी बात है तो आपके 100% माठ्स आ रहे हैं मैठ्स में 100% लाते हो कौन सी क्लास में हो आप थर्ड में हो वेरी गुड तो दर्शक आप देख पा रहे होंगे बच्चा कितना ज्यादा आप अपनी मदर की भी हेल्प करते हो फिर किसमें हेल्प करते हो बताओ अच्छा तो आपने देखा दर्शकों की जब शॉपिंग के लिए जा रहे हैं तो बच्चा हेल्प कर रहा है कि शॉप के पर ने रिटन कितना करना था पेमिंट तो दिस इस दा कॉन्फिडेंस यू कैन सी कि हमारे बच्चे कितने ज़्यादा अपने एक्सपीरियंट शेयर कर रहे हैं तो ये थे हमारे तीनों बच्चे जिन्होंने आज अपना लाइव असेस्मेंट का टेस्ट दिया मोहिनी विराज हैं यक्षित तो दर्शकों इसी तरह मैं अच्छी से अच्छी वी आसन नया वीडियो आपको नोटिफिकेशन का अलर्ट के द्वारा आपको मिल सके तो एक बार सभी दर्शकों का बहुत-बहुत धन्वाद बहुत-बहुत आभार इसी तरह हमारे चैनल के साथ आप बने रहें और एक बहुत ही जरूरी बात कि अगर आप हमारे सेंटर के न इमेल कर सकते हैं हमें messages करके या फिर आप हमें मिलकर अपने queries को solve कर सकते हैं अपने बच्चे का abacus education में admission कराकर आप भी अपने बच्चे को इसी तरह confident बना सकते हैं खास तोर पे गड़ित पे तो वो होई जाएंगे और इससे बच्चे का जो self-reliance develop होता है self-confidence develop होता है उस से बच्चे के बाकी subject भी अच्छे हो जाते हैं और इसी के साथ मैं आपको और जरूरी सूचना देना चाहूंगा कि हमने अपना दूसरा एक और branches शुरू कर दी है जो कि NOIDA sector 151 में हमने शुरू की है और NOIDA के दर्शक वहां हमें संपर्क कर सकते हैं और अपने बच्चों क का admission करा सकते हैं एसोलियर education में तो इसी के साथ मैं इजाद लेना चाहूंगा दर्शकों बहुत बहुत धन्वाद बहुत आभार धन्यवाद